मान्यवर साहब कांशीराम जी ने, शायद आपको आपकी ताकत का पता नहीं है, मैं याद दिला देता हूं आपको साथियों, जब मान्यवर साहब कांशीराम जी ने बामसेफ चलाया तो बामसेफ के माध्यम से आपको पता होगा कि मान्यवर साहब कांशीराम जी ने इस देश के सबसे बड़े राज्य की चार चार बार सरकारें बनाई। वो आपकी ताकत थी, लेकिन आपके बीच में कुछ दलाल लोग हैं, आपके बीच में ही कुछ आपके विरोधी लोग हैं जो congress और bjp की चमचागिरी करते हैं और वो आपको साथ में वहां पे लेके जाते हैं, वो वहां पे आर्थिक मदद दिलाते हैं और वही सरकार, वही लोग आपके खिलाफ काम करते हैं। सम्मानित साथियों, आप सभी को जय भीम। साथियों, जिन चालाक और चतुर लोगों ने यहाँ के मूल निवासी लोगों को गुलाम बनाया, क्योंकि आज जो आज और कल में लॉकडाउन के अंदर जिस तरह से सरकारें डिसीजन ले रही हैं इस देश के मूल निवासी साथियों के साथ में, इस देश के मूल निवासी जो लोग हैं उनके खिलाफ जिस तरह से डिसीजन हुए हैं, उनके ऊपर मैं चर्चा करना चाहूंगा। सीताराम वर्मा जी हमारे साथ में हैं। उसका मूल कारण क्या है, आखिर क्यों डरते हैं ये लोग इन लोगों से? क्योंकि साथियों, ये मूल निवासी जो लोग हैं ये मानवतावादी लोग रहे हैं और गौतम बुद्ध से पहले इन लोगों ने यहाँ के लोगों पर अत्याचार किया और अत्याचार करने के बाद इन्होंने यहाँ पे इस तरह की एक व्यवस्था डेवलप की कि लगभग लगभग पिचासी परसेंट जो लोग हैं उन पिचासी परसेंट लोगों को गुलाम बनाया और देश के जो प्राकृतिक संसाधन है जिससे कि इंसान अपनी आजीविका चलाता है, मनुष्य जैसा जीवन जीना चाहता है, वो वो मनुष्य जैसा जीवन जी नहीं जी सके, इसलिए इन्होंने क्या किया, उनको तिरस्कृत कर दिया, उनको बाहर कर दिया। और बाहर करने के साथ साथ में जितने भी प्राकृतिक, लाखन सिंह बौद्ध जी राष्ट्रीय अध्यक्ष सम्यक समाज संघ हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आपको जय भीम। और आज आपका बहुत शानदार स्पीच रहा, आपने बहुत शानदार बात कही बहुजन समाज के कर्मचारियों के लिए। बहुजन समाज के जितने भी कर्मचारी साथी हैं, आपको बिल्कुल सही कहा, जय भीम हितेश जी। आपको डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सम्यक समाज संघ के साथी और जितने भी हमारे सामाजिक कार्यकर्ता हैं, ये लॉकडाउन चल रहा है, इसके बाद में आप सबके साथ में हैं और इस तरह के नहीं होने देंगे इस देश के अंदर। ये जो करना चाहते हैं ये सरकारें, ये सरकारें जो करना चाहती हैं अनुसूचित जाति, जनजाति और OBC के कर्मचारियों के साथ में, इस तरह से इस देश में नहीं होने देंगे, बिल्कुल नहीं होने देंगे। साथियों, मैं जो बात करने जा रहा हूं कि यहाँ के प्राकृतिक संसाधनों पे उन्होंने कब्जा किया और एक व्यवस्था लागू की, जिसमें एक सिस्टम लागू किया, जिसमें आज बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की अगर मैं बात करूं तो उन्होंने जैसे कि जनरल कास्ट के जो लोग हैं, SC के लोग हैं, ST के लोग हैं, OBC के लोग हैं, इसी तरह से इन्होंने एक सिस्टम डेवलप किया, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। शूद्र जो कैटेगरी के लोग थे, इन कैटेगरी के लोगों को इन्होंने प्राकृतिक संसाधनों पे हक और अधिकार नहीं दिए। और शूद्रों की एक कैटेगरी थी जिसको अनटचेबल बोला जाता है। अनटचेबल लोगों के साथ में जिस तरह से व्यवहार किया इन लोगों ने, इंद्र कुमार बोध जी भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, हरेंद्र नाथ जी भी हमारे साथ जुड़ के, चरण जी भी हैं। साथियों, जिस तरह से अनटचेबल लोगों के साथ में, क्योंकि कुछ धारा सिंह जी आपको जय भीम, कुछ साथियों ने आ, मैं बताना चाहता हूं कि जिस तरह से इन्होंने शूद्रों के साथ में जो व्यवस्थाएं डेवलप की, शूद्रों की कुछ ऐसी कैटेगरी है जिनको टच कर सकते थे, उनके भी अधिकार छीने इन्होंने, और शूद्रों की ऐसी कैटेगरी जिनको अनटचेबल कहा, ट्राइबल कहा, उनको प्राकृतिक संसाधनों से बहुत दूर कर दिया, जिसका वर्णन आपको मनुस्मृति में मिलेगा साथियों। और लाखों हजारों सालों से हजारों सालों से यह समाज पीड़ित रहा, लेकिन साथियों भारत के अंदर गौतम बुद्ध के बाद, सम्राट अशोक के बाद में एक ऐसी व्यवस्था डेवलप हुई कि यहाँ के मानव सभ्यता में जो लोग जीते थे, मानव को मानव जैसा जीवन जीने का अधिकार मिला। लेकिन साथियों फिर से इस देश के अंदर एक सौ ईस्वी पूर्व एक ग्रंथ लिखा गया जिसका नाम था मनुस्मृति। और मनुस्मृति के अंदर उस वो जो व्यवस्था जो डेवलप हुई थी, उस व्यवस्था को पुनः एक कायदे के रूप में डाल दिया, जिनकी जिनको इन्होंने मनु संविधान कहा। और मनु संविधान के अनुसार इस देश के अंदर SC, ST और OBC के लोगों को पढ़ने का अधिकार नहीं था, धन और संपत्ति रखने का अधिकार नहीं था, बहुत सारे अधिकार नहीं थे। मैं विस्तार से चर्चा करूं तो सिर्फ उनको सेवा करने का अधिकार था। अगर मैं बात करूं तो सिर्फ सेवा कर सकता है, और सेवा के भी अलग-अलग तरीके थे। लेकिन साथियों भारत के अंदर जैसे ही अंग्रेजों का राज आया, मैं कहना चाहता हूं कि भारत के अंदर जैसे ही अंग्रेजों का राज आया तो अंग्रेजों के राज के साथ साथ में एक व्यक्ति इस देश के अंदर आया जिसको कहते हैं मेकाल, मेकाले, लॉर्ड मेकाले। और लॉर्ड मेकाले ने जो इस देश के अंदर किया वो शायद ही कोई कर पाता। लॉर्ड मेकाले ने क्या किया कि 1813 के अंदर एक भारत को लेके एक शिक्षा नीति की योजना बनी थी। 1813 में अंग्रेजों ने भारत के लोगों के लिए, सर्व समाज के लोगों के लिए मोस्टली उन्होंने जो ध्यान रखा, यहाँ पे अनुसूचित जाति, जनजाति और OBC का जो ध्यान रखा, उन्होंने लॉर्ड मेकाले को भेजा। 1813 की जो नीतियां बनी उस नीतियों को इंप्लीमेंट करने के लिए, और लॉर्ड मेकाले 1834 में इंडिया के अंदर आया। और लॉर्ड मेकाले ने क्या किया, सबसे पहले उन्होंने एक सर्वे कराया। सर्वे के बाद उन्होंने अलग-अलग क्षेत्रों में, जैसे कि मैं कह रहा हूं मद्रास की बात करूं, मुंबई की बात करूं, कोलकाता की बात करूं, वहां पे स्कूल खोलना स्टार्ट कर दिया और एक बात अनिवार्य कर दी। कौन सी बात? कि इस देश के अंदर जो अंग्रेजी शिक्षा को लेगा, जो व्यक्ति अंग्रेजी शिक्षा को पढ़ेगा, उस अंग्रेजी शिक्षा को पढ़ने वाले व्यक्ति को सरकारी नौकरियों में तवज्जो दी जाएगी। उन्होंने संस्कृत पे बैन तो नहीं लगाया, लेकिन क्योंकि संस्कृत जो भाषा है वो इस देश के अंदर पढ़ने का अधिकार नहीं देती है लगभग पचासी परसेंट लोगों को। लेकिन साथियों, इस बहुजन समाज के लोगों के लिए, SC, ST, OBC के लोगों के लिए लॉर्ड मेकाले एक देव के रूप में कह सकता हूं, वैसे इस भाषा का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, लेकिन एक देवदूत बन के आए। उन्होंने भारत के लोगों के लिए, भारत के अनुसूचित जाति जनजाति के लोगों के लिए, OBC के लोगों के लिए अंग्रेजी शिक्षा को अनिवार्य किया और इस देश के अंदर एक ऐसा संविधान लागू किया। क्योंकि साथियों, जब लॉर्ड मैकाले इस देश के अंदर नहीं था, उससे पहले इस देश के अंदर मनु संविधान काम करता था, जिसमें उच्च वर्ग के लोगों को लिए जो न्याय, जो दंड था, जो दंड प्रक्रिया थी, मैं ये, ये इसलिए आपसे कहना चाह रहा हूं कि आखिर क्यों डरते हैं ये जातिवादी मानसिकता के लोग। हो सकता है आप, थोड़ा सा आपको लग रहा हो कि आपका सब्जेक्ट जो है आप उस सब्जेक्ट पे नहीं आ पा रहे हैं, लेकिन साथियों ये पीछे का जो बैकग्राउंड बताना है, क्योंकि मैंने 10 मिनट लिए थे, 10 मिनट के अंदर मुझे बैकग्राउंड बताना बहुत जरूरी था कि क्यों डरते हैं आखिर ये लोग अनुसूचित जाति जनजाति कर्मचारियों से और अनुसूचित जाति जनजाति के उद्योगपतियों से, अनुसूचित जाति जनजाति के सामाजिक कार्यकर्ताओं से, अनुसूचित जाति जनजाति के ईमानदार राजनेताओं से क्यों डरते हैं लोग। क्योंकि लॉर्ड मैकाले ने क्या किया, 6 अक्टूबर 1860 के अंदर इस देश का संविधान बिल्कुल चेंज कर दिया और इस देश के अंदर आईपीसी लागू हुई, इंडियन पेनल कोड लागू हुआ। लॉर्ड मैकाले ने सर्वे करने के बाद 1935 से उन्होंने इस देश की न्याय व्यवस्था को समझा और 1935 के समझने के बाद उन्नीस सौ चौवन में, अठारह सौ चौवन में, 1835 में न्याय व्यवस्था को समझा, सॉरी 1935 बोल गया था मैं, 1835 में उन्होंने इस देश की न्याय प्रणाली को समझा और अठारह सौ चौवन में उन्होंने आईपीसी को अंतिम रूप देते हुए 6 अक्टूबर 1860 को इस देश के अंदर जो आज इंडियन पेनल कोड चलता है उसको लागू कराया और उस देश की जो मनुवादी व्यवस्था थी वो मनुवादी व्यवस्था एक ही दिन में ध्वस्त हो गई। जिस तरह से बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने देश का संविधान लागू करते समय आर्टिकल 13 डाला और आर्टिकल 13 के हिसाब से जो पुरानी जो व्यवस्थाएं थी, जो पुराने रीति रिवाज धर्म थे वो नष्ट हो गए। इसी तरह से साथियों जो दंड व्यवस्था चलती थी इस देश के अंदर मनु की, वो लॉर्ड मैकाले ने 6 अक्टूबर 1860 के अंदर, क्योंकि आज भी वो आईपीसी है, एक उच्च वर्ग के लिए भी वही दंड है, एक निम्न वर्ग के लिए वही दंड है। जिस तरह से बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने कायदे से संविधान में कहा कि इस देश के अंदर संविधान लागू होने के बाद किसी भी व्यक्ति के खिलाफ, किसी भी व्यक्ति के साथ जाति, धर्म, लिंग के हिसाब से भेदभाव नहीं होगा। इसी तरह से लॉर्ड मैकाले ने जब आईपीसी को लागू किया कि जिसने चोरी करी है, चाहे वो उच्च वर्ग का हो, चाहे निम्न वर्ग का हो, चाहे अछूत हो, चाहे ट्राइबल हो, चाहे वैश्य हो, चाहे क्षत्रिय हो, चाहे कोई भी हो, अगर उसने चोरी की है तो उसको चोरी का दंड मिलेगा, उसने अगर मर्डर किया तो उसको मर्डर का दंड मिलेगा, उसने अगर व्यभिचार किया तो उसको व्यभिचारी का दंड मिलेगा, उसने अगर धोखाधड़ी की है तो धोखाधड़ी का दंड मिलेगा। इक्वल कर दिया साथियों। लेकिन साथियों ये जो जातिवादी मानसिकता के जो लोग थे, जो अपने आप को ये कहते हैं कि हम देवदूत हैं, इनको ये सब कुछ अच्छा नहीं लग रहा है, क्योंकि बार-बार ये इस देश के संविधान को जलाने की बात करते हैं, बार बार इस देश को आ, अलग राष्ट्र बनाने की बात करते हैं, बार बार, और जलाए भी इन्होंने देश को। हमारे साथ में बहुत सारे साथी हैं, नमो बुद्धाय, जय भीम, हरेंद्र जी आपको जय भीम, पंकज कुमार जी हमारे साथ जुड़े हैं, आप सभी को जय भीम। साथियों मैं जो बात करना चाह रहा हूं, आज जब इनको लगता है, संजय कुमार जी आपको जय भीम, कपिल जी आपको जय भीम, आप नरेंद्र मेघवाल पलवा जी आपको जय भीम, अम्मी जी हैं, जयप्रकाश जी, साथियों आप सभी को जय भीम। जो मैं बात करने जा रहा हूं, आज जब इनको लगता है कि बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर के बाद इस देश के अंदर अनुसूचित जाति जनजाति OBC के लोगों को देखकर ऐसा नहीं लगता कि ये लोग अनुसूचित जाति जनजाति के लोग हैं, क्योंकि आज उनके चेहरे पे जो चमक आई है, उसके चेहरे पे जो ग्लो आया है, उनके कपड़ों के पहनने के बाद हुई है, उनके कर्मचारियों कर्मचारियों के घर में जो पैसा आता है उससे उन्होंने अपना लिविंग स्टैंडर्ड बढ़ाया है। आज जो आदमी बिजनेस कर रहा है, बिजनेस के बाद उन्होंने अपना लिविंग स्टैंडर्ड चेंज किया है, तो इनको लगता है कि लोग आज हमारे बराबर में कैसे आने लग गए। अब इन्होंने प्लानिंग स्टार्ट कर दी है इस देश के अंदर, पिछले 50 सालों से इनकी लगातार प्लानिंग चल रही है। क्योंकि साथियों अगर मैं रिजर्वेशन की बात करूं तो इंदिरा साहनी वर्सेस स्टेट, इंदिरा साहनी के जो केस में कहा, क्योंकि इंदिरा साहनी के केस में इन्होंने यूनियन ऑफ इंडिया के आ, साथ में Indira Sawhney union of India उन्नीस सौ बानवे में जब आर्टिकल 16(4 में तय कर दिया सारी चीजें रिजर्वेशन को लेके, और संविधान की नौ जजों की पीठ ने तय किया। आज माननीय सुप्रीम कोर्ट के जो नौ जज थे उन्होंने संवैधानिक पीठ ने वो तय किया था, लेकिन आज संवैधानिक पीठ को चैलेंज कर देते हैं लोग। जो माननीय सर्वोच्च न्यायालय है, जब नौ जजों की संवैधानिक पीठ ने उस निर्णय को पारित कर दिया तो लोअर जो पीठ है उसको तो अधिकार बनता नहीं है। इसके बारे में मैं बात बात करूंगा अभी थोड़ी देर में आपसे, क्योंकि इस देश के अंदर विधायिका क्या कर सकती है, ये विधायिका का काम है। इस देश के अंदर न्यायपालिका क्या काम कर सकती है, इस देश के अंदर विधायिका क्या काम कर सकती है, इस देश के अंदर कार्यपालिका क्या काम कर सकती है, इस देश के संविधान में आपको दिया हुआ है। लेकिन साथियों आज देखिए आप, जातिवादी मानसिकता की वजह से जो काम विधायिका नहीं कर पा रही है क्योंकि उसको वोट चाहिए, वो बुरा नहीं बनना चाहती, और हमारे वो दलाल, वो पिट्ठू, वो चमचे जो उनके पिट्ठू और चमचे बने हुए हैं वो भी आज नहीं बोल पा रहे हैं। सिर्फ उनको कुर्सी चाहिए, सिर्फ उनको औहदा चाहिए, सिर्फ उनको पद चाहिए। आज जो विधायिका नहीं कर पा रही है वो काम वो न्यायपालिका के माध्यम से कराना चाहते हैं, क्योंकि उनको पता है कि न्यायपालिका के खिलाफ कोई आदमी बोलेगा नहीं, कोई व्यक्ति बोलेगा नहीं, चाहे वो अच्छा करे चाहे बुरा करे। लेकिन साथियों ये देश का संविधान और इस देश की जो जनता है, आम जनता है, अगर न्यायपालिका सही तरह से निर्णय नहीं देती है तो प्राकृतिक न्याय के सिद्धांत के खिलाफ काम करती है, क्योंकि प्राकृतिक न्याय का सिद्धांत जब तक लागू नहीं होता है तब तक न्याय में विश्वास नहीं किया जा सकता। और प्राकृतिक न्याय के सिद्धांत के बारे में इस देश के संविधान में लिखा हुआ है कि किसी भी जाति, धर्म, लिंग भेद के हिसाब से किसी के साथ में भेदभाव नहीं किया जाएगा, क्योंकि ये देश जो है वो एक सेकुलर देश है। इस देश में हर जाति धर्म के लोगों को रहने के लिए स्थान मिला है। और इस देश के जो नीति निर्देशक जो तत्व हैं वो कहते हैं, इस देश की का संविधान कहता है कि जो आर्थिक रूप से जो पिछड़े जो लोग हैं, सामाजिक रूप से जो पिछड़े लोग हैं, उन पिछड़े हुए लोगों को जो सामाजिक सोशल चेंजिंग करना चाहते हैं, सोशल रूप से जो पिछड़े हुए लोग हैं, उन सामाजिक पिछड़े हुए लोगों को मुख्य धारा में जोड़ने के लिए कोई भी सरकार उनको वैकल्पिक व्यवस्था कर सकती है, एक नया अमेंडमेंट कर सकती है, सरकार कर सकती है, न्यायपालिका नहीं कर सकती। न्यायपालिका क्या करती है? न्यायपालिका उसका इंटरप्रेट करती है कि क्या वो संविधान के हिसाब से सही है या गलत है। न्यायपालिका जो क्या करती है, न्यायपालिका ये करती है कि कोई भी कानून बना उसको इंटरप्रेट करेगी कि जो संविधान का कहीं उल्लंघन तो नहीं हुआ। लेकिन साथियों, बड़ी विडंबना है इस देश की कि जिस तरह से अयोध्या का जो मैटर आया, अयोध्या के मैटर को आ, हमारे जो जस्टिस थे रिटायरमेंट होने से पहले जो आलोच्य जो निर्णय दिया, उससे जनता का विश्वास डगमगाया है। इस देश की न्याय प्रणाली के खिलाफ लोगों का अविश्वास पैदा हुआ है। साथियों, में माननीय सुप्रीम कोर्ट के जितने भी साथी, जितने भी हमारे महामहिम, जितने भी हमारे जो जस्टिस साथी, जितने भी जस्टिस हैं मुझे सुन पा रहे हैं, मैं आपसे एक निवेदन करना चाहूंगा कि इस देश के अंदर प्राकृतिक न्याय के सिद्धांत को बरकरार रखिए, क्योंकि इंसान का जाना निश्चित है, कोई भी इंसान अमर नहीं रहा। लेकिन जब तक आप प्राकृतिक न्याय के सिद्धांत को लागू नहीं करेंगे, और प्राकृतिक न्याय का सिद्धांत जहां पे लागू नहीं होता है, इंसान वहां पे विद्रोह खड़ा करता है। साथियों, मैं बता दूं आपको कि इस देश के अंदर करना क्या चाहते हैं। अभी जिस तरह से अनुसूचित जाति, जनजाति और OBC की पहली पीढ़ी पड़ी है, मैं पहली पीढ़ी मानता हूं, क्योंकि जो लोग रिटायरमेंट होके आ रहे हैं उनकी उम्र अभी साठ साल, पैंसठ साल हुई है और रिजर्वेशन को लिए हुए उनको तीस, पैंतीस, चालीस साल हुए हैं। अभी जो उनका जो रिटायरमेंट होके आ रहे हैं वो पहली पीढ़ी है, अब वो दूसरी पीढ़ी में प्रवेश कर रहे हैं। लेकिन साथियों, जो पहली पीढ़ी का रिजर्वेशन इनको मिला और उस पहली पीढ़ी के रिजर्वेशन के बाद इनको लगा कि ये लोग बहुत बड़े बड़े ओहदे पे पहुंच चुके हैं, अच्छे आईपीएस बन चुके हैं, आईएएस बन चुके हैं, आईआरएस बन चुके हैं, आरजेएस बन चुके हैं। इस तरह के ओहदों पे पहुंचने के बाद में ये, क्योंकि ये लोग पहले भी जो जातिवादी मानसिकता के लोग हैं, ये पहले भी कह चुके हैं, इनके वक्तव्य पहले भी आए हैं, चाहे वो congress के हों चाहे bjp के हों, वो पहले भी कह रहे हैं कि जूती साफ करने वाले लोग हमारे सिर पे बैठ के काम करेंगे क्या। इस तरह की जो इनकी मानसिकता है, उस मानसिकता को समझना होगा। जो ये काम सीधा नहीं कर पा रहे हैं वो अन्य माध्यम से कराना चाहते हैं। साथियों, क्योंकि साथियों, अब करना क्या चाहते हैं लोग, ये इस देश के अंदर अनुसूचित जाति, जनजाति और OBC के लोगों को वो पढ़ा लिखा मजदूर पैदा करना चाहते हैं। पढ़ा लिखा मजदूर कैसे पैदा करना चाहते हैं? क्योंकि इन्होंने जो व्यवस्था की एक इस देश के अंदर क्या व्यवस्था की कि कोई भी व्यक्ति, कोई भी स्टूडेंट, कोई भी छात्र आठवीं तक का जो छात्र है उसको मिड डे मील योजना के तहत में भोजन दिया जाएगा। साथियों, मिड डे मील योजना के तहत जब भोजन दिया जाएगा, आप मुझे बताइए, मेरे क्वेश्चन है आप सभी से, इस देश की सरकारों से, कि क्या कोई भी बच्चा भूख से मरा है? आज लोग, आज सरकारें, आज सरकारें चिकित्सा की व्यवस्था नहीं करा पाती हैं, लोग इलाज नहीं होने के कारण मर जाते हैं। लेकिन साथियों, वो काम नहीं करना चाहते, वो वो काम ये करना चाहते हैं कि इस देश के अंदर जो शिक्षा है उसको कैसे कमजोर किया जाए। क्योंकि आज गरीब आदमी के पास पैसा नहीं है और जिसके पास पैसा है, रिजर्वेशन की बदौलत जो आदमी नौकरी में लगा, आज उसके घर में चालीस पचास हजार रुपए तनख्वाह स्टार्ट हो गई है। आज वो अपने बच्चों को पढ़ाना चाहता है और उसका बच्चा आज इंग्लिश मीडियम में पढ़ता है। इंग्लिश मीडियम में जब पढ़ेगा तो उसके मार्क्स अच्छे आएंगे, उसको माहौल अच्छा मिलेगा और कंपटीशन की तैयारी करेगा। लेकिन साथियों, एक तरफ तो ये क्रिमिनल लागू करना चाहते हैं, एक तरफ तो ये बाउंड करना चाहते हैं, दूसरी तरफ इन्होंने फीसें इतनी बढ़ा दी हैं। मैं बताऊं आपको, 400% फीसें बढ़ाई हैं। आप अगर आज डॉक्टरी करना चाहते हैं, अगर आप डॉक्टर बनना चाहते हैं तो आपको SC होने के नाते गवर्नमेंट सीट पे 2.5 से 3 लाख रुपए की सालाना फीस जाएगी। कितनी जाएगी? 2.5 से 3 लाख रुपए सालाना फीस जाएगी। लेकिन क्रिमिनल लागू कर दिया आपके यहाँ पे कि आपकी तनख्वाह ही कितनी है, ज्यादा से ज्यादा 40,000 रुपए, आपको 5 लाख आएगा। लेकिन एक स्टूडेंट पे आप जब 3 लाख रुपए वहां दे देंगे, 5 लाख रुपए वहां दे देंगे, तो आप नहीं कर पाएंगे, आप वो वहन नहीं कर पाएंगे। और रही गरीब आदमी की बात, गरीब आदमी तो पढ़ ही नहीं सकता इस माहौल में, क्योंकि एक तरफ तो ये आपको शिक्षा जो, जो कहना चाहते हैं, ये जो समीक्षा करना चाहते हैं, क्या समीक्षा करना चाहते हैं? ये समीक्षा ये करना चाहते हैं कि कितने लोगों को नौकरियां मिली हैं। साथियों, जिन लोगों को नौकरी मिल गई है उनके खिलाफ इन्होंने जो काम किया है उनको आगे नहीं बढ़ने देना चाहते। दूसरी चीज, जिनको नहीं मिली है उनको पढ़ना नहीं देना चाहते हैं। तो इनकी जो प्लानिंग है, एक तीर से दो शिकार करना चाहते हैं लोग, क्योंकि अनुसूचित जाति जनजाति के लोगों के पास में ना तो जमीन है, ना उद्योग धंधे है, ना फैक्ट्री है। एक ही रास्ता था, क्या? सरकारी नौकरी, गवर्नमेंट जॉब। इसके माध्यम से वो अपने बच्चों को पढ़ा रहा था, सरकारी कर्मचारी या घर का खर्चा चला रहा था, अपने बच्चों को पढ़ाने के बाद उनके भविष्य सुधारने की बात कर रहा था। लेकिन साथियों भी उसके भी ऊपर बार बार ये लोग तलवार चलाते हैं। इनकी मंशा क्या है? क्योंकि वो जो गरीब आदमी है वो तो आज भी नहीं पढ़ पा रहा है। क्यों नहीं पढ़ पा रहा है? क्योंकि वो सरकारी स्कूल में पढ़ेगा, और जब सरकारी स्कूल में पढ़ेगा तो उसको दाल रोटी खिलाई जाएगी, उसका दिमाग जो इस तरह का गेहूं आता है, आप देखिए कि गेहूं खाने के बाद उसका दिमाग वैसे खराब हो जाएगा।
साथियों, इस देश के अंदर जो बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर चाहते थे कि शिक्षा का एकीकरण हो, जो कलेक्टर का बच्चा भी उसी स्कूल में पढ़े, एक जज का बच्चा भी उसी स्कूल में पढ़े, मुख्यमंत्री का बच्चा भी उसी स्कूल में पढ़े और एक मजदूर का बच्चा भी उसी स्कूल में पढ़े, तब तो इस देश के अंदर शिक्षा का महत्व गुणवत्ता बढ़ सकती है। वरना साथियों, इन्होंने तो ये अपने बच्चों को, क्योंकि सारे उद्योग धंधों पे, मैं बताऊं आपको, आज सर्वे कीजिए किसी भी डिपार्टमेंट का, आप किसी भी डिपार्टमेंट में जाइए और उस डिपार्टमेंट में देखिए कि अनुसूचित जाति जनजाति को जो रिजर्वेशन मिला उसका लाभ कितना मिला है, ज्यादा से ज्यादा दो परसेंट, ज्यादा से ज्यादा दो परसेंट लोग आपको अनुसूचित जाति जनजाति के मिलेंगे, OBC के मिलेंगे। बाकी जो सत्तानवे परसेंट लोग हैं, अट्ठानवे परसेंट लोग हैं, यही लोग हैं बगैर रिजर्वेशन के। और साथियों, मैं एक बात और कहना चाहता हूं माननीय सुप्रीम कोर्ट से, जितने भी न्यायालय हैं, महामहिम राष्ट्रपति महोदय जी से कहना चाहता हूं, जितने भी जस्टिस हैं उनसे कहना चाहता हूं कि जब आप ये कहते हैं कि 50 परसेंट से ज्यादा रिजर्वेशन नहीं बढ़ना चाहिए, तो सवर्ण आरक्षण 10 परसेंट दे दिया गया था, उसके ऊपर आपको संज्ञान लेना चाहिए था। क्या आपने संज्ञान लिया? नहीं ले पाएंगे आप। क्यों? क्योंकि वो आपके खुद के मतलब की बात थी। वो तो 50 परसेंट को क्रॉस कर गया। वो जो रिजर्वेशन है 10 परसेंट जो दिया बिना आंदोलन के, बिना खून बहाए, बिना संघर्ष के आपने उन लोगों को 10 परसेंट रिजर्वेशन दे दिया। और 10 परसेंट रिजर्वेशन से जब इस देश के अंदर 10 परसेंट रिजर्वेशन मिलेगा तो उसकी सीमा 50 परसेंट से ऊपर जाएगी। लेकिन किसी भी न्यायालय ने उसके ऊपर संज्ञान नहीं लिया। क्यों नहीं लिया? क्योंकि आप चाहते ही ये थे। दूसरी चीज, आपने उनकी जो सीमा जो तय करी है, गरीबी की जो रेखा तय करी है, आपने उनकी गरीबी की रेखा तय क्या करी है इस, इस सरकार ने 8 लाख रुपए। अब मुझे बताइए, क्या एक पचास साठ हजार रुपए कमाने वाला सवर्ण कास्ट का व्यक्ति गरीब हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। लेकिन साथियों, इनकी जो मानसिकता देखिए, उसके खिलाफ इन्होंने आंदोलन नहीं किए, उसके खिलाफ किसी भी न्यायालय ने संज्ञान नहीं लिया। साथियों, ये बहुत ही सोची समझी चाल के तहत इस देश के अंदर अनुसूचित जाति, जनजाति और OBC के लोगों को इस देश के प्राकृतिक संसाधनों से दूर करना चाहते हैं, प्राकृतिक न्याय के सिद्धांत से दूर करना चाहते हैं। लेकिन साथियों, ये जो सरकार है, congress bjp की सरकार है, इनके इस मकसद को पूरा नहीं होने देगा सम्यक समाज संघ। अभी लॉकडाउन चल रहा है, इस देश के कर्मचारियों से मैं कहना चाहता हूं, जिस तरह से हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कहा कि हम इस चीज को लेके पूरे देश के अंदर आंदोलन करेंगे कि अगर सरकार ये अमेंडमेंट लाती है क्रिमिनल लेयर वाला, तो हम आपके साथ खड़े हुए हैं, आप हमें सपोर्ट करिए, हर तरह से हम आपके साथ में रहेंगे, न्याय की बात करेंगे, अपने हक और अधिकारों के लिए आंदोलन करेंगे, बड़े लेवल पे एक मुहिम चलाएंगे कि इस देश के अंदर जब हमारा समाज उस लेवल पे है जहां नहीं पढ़ सकता, जहां वो बराबर से मुकाबला नहीं कर सकता, तो हम उनका मुकाबला करने के लिए, हम आपकी बात रखने के लिए सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, हम अपनी बात करने के लिए सरकार को घेरेंगे, हम अपनी अपनी बात रखने के लिए, आपकी बात रखने के लिए इस देश के अंदर बड़ा मुहिम चलाएंगे। लेकिन साथियों, मैंने एक पोस्ट की थी आज से चार पांच दिन पहले कि पे बैक टू सोसाइटी के साथ साथ हमें गो बैक टू सोसाइटी करना पड़ेगा। कर्मचारी साथियों से मैं कहना चाहता हूं कि आज तक जो आपने गलती की, उस गलती को मत दोहराइए, क्योंकि आपका बच्चा जिस स्कूल में पढ़ता है, आपको लगना चाहिए कि गांव में बैठा हुआ हमारे भाई का बच्चा भी उस स्कूल में पढ़ना चाहिए। हमें पे बैक टू सोसाइटी आप कर रहे हैं, आप वैचारिक आंदोलन चला रहे हैं, साथ साथ में हमें आर्थिक आंदोलन की मजबूती के लिए, गांव के उस भाई के लिए, पड़ोसी के उस बच्चे के लिए हमें शिक्षा की व्यवस्था करनी पड़ेगी। क्योंकि अगर हम उनकी शिक्षा की व्यवस्था कर पाए तो वो हमारे साथ साथ में हमारा भाई बन के कंधे से कंधा मिलाकर हमारे लड़ाई लड़ेगा। साथियों, आने वाले समय में अगर सरकार इस तरह का फैसला करती है, इस देश के अंदर क्रिमिनल लागू करती है, तो उसका बड़ा तरीके से विरोध किया जाएगा, संवैधानिक आधार को रख के विरोध किया जाएगा और बड़े लेवल पर विरोध किया जाएगा, पूरे देश में एक आंदोलन चलाया जाएगा। मैं इस देश के सरकारी कर्मचारियों से कहना चाहता हूं कि आपको डरने की आवश्यकता नहीं है, आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, हम आपके साथ हैं। सम्यक समाज संघ पूरे विश्व के अंदर, क्योंकि आज सम्यक समाज संघ की टीम सिर्फ भारत के अंदर नहीं है, सम्यक समाज संघ की टीम इस वक्त Australia, Canada, England, Germany, UK, USA, जितने भी बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर को मानने वाले लोग हैं, वो सभी लोग सम्यक समाज संघ के साथ खड़े हैं, सभी लोग आपके साथ खड़े हैं। बशर्ते कि आपको एक नेक और नियति के साथ में बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर के आंदोलन को आगे चलाना चाहिए। मान्यवर साहब कांशीराम जी ने, शायद आपको आपकी ताकत का पता नहीं है, मैं याद दिला देता हूं आपको साथियों, जब मान्यवर साहब कांशीराम जी ने बामसेफ चलाया तो बामसेफ के माध्यम से आपको पता होगा कि मान्यवर साहब कांशीराम जी ने इस देश के सबसे बड़े राज्य की चार चार बार सरकारें बनाई। वो आपकी ताकत थी, लेकिन आपके बीच में कुछ दलाल लोग हैं, आपके बीच में ही कुछ आपके विरोधी लोग हैं जो congress और bjp की चमचागिरी करते हैं और वो आपको साथ में वहां पे लेके जाते हैं, वो वहां पे आर्थिक मदद दिलाते हैं और वही सरकार, वही लोग आपके खिलाफ काम करते हैं। इस चीज को ध्यान में रखना पड़ेगा हमें सामाजिक परिवर्तन के लिए, क्योंकि साथियों सम्यक समाज संघ जो है सामाजिक परिवर्तन के आंदोलन के लिए काम कर रहा है। इस देश के अंदर जो पिछड़े हुए जो लोग हैं, सबसे पहले फूलचंद जी, पहले OBC SC ST act क्या है? साथियों Phool Singh ji OBC SC act की बात नहीं कर रहा, SC ST एक्ट की बात कर रहा हूं, क्योंकि जिस तरह से ये लोग अपनी मानसिकता के तहत डिसीजन लेते हैं, जिस तरह से सरकारें अपनी मानसिकता के तहत नए नए कानून बनाती हैं इस देश के मूल निवासी साथियों के लोगों के लिए, वो एक निंदनीय विषय है। वो मैं उसकी भर्त्सना करता हूं, उसकी निंदा करता हूं। लेकिन इस देश के अंदर अनुसूचित जाति, जनजाति, OBC के साथियों से मैं एक बात कहना चाहता हूं कि अब समय आ गया है आपको इकट्ठा होने का।
इस देश के अंदर बावन परसेंट OBC है, सत्ताईस परसेंट आरक्षण है। मान्यवर साहब कांशीराम जी कहते थे कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी, आपको अपना हक लेना पड़ेगा। और इस हक के लिए अनुसूचित जाति जनजाति के सारे संगठन आपके साथ हैं, अनुसूचित जाति जनजाति के जितने भी कर्मचारी आपके साथ हैं। आज हमें, क्योंकि साथियों अगर पड़ोसी के ऊपर अत्याचार होता है, आप नहीं बोलते हैं तो अगला नंबर आपका है। OBC के साथ क्रिमिनल लागू किया, इस देश के SC / ST के लोग नहीं बोले, आज आपका नंबर आया है, आपको बोलना पड़ेगा। अगर आप नहीं बोले, अगर आप फिर इस देश के अंदर, क्योंकि ये जो लोग हैं रिजर्वेशन खत्म नहीं करेंगे, उसको निष्प्रभावी बना देंगे और उसको निष्प्रभावी इतना बना देंगे कि आप कुछ भी नहीं कर सकते। मैं आपको बात करूं, ये कहते हैं, आप देखिए प्राइवेट सेक्टर में कितना रिजर्वेशन है, प्राइवेट सेक्टर में कितना रिजर्वेशन, आप सर्वे कीजिए कि इस देश के अंदर जो प्राइवेट सेक्टर है उस प्राइवेट सेक्टर में आपके लोग कितने हैं, कितने परसेंट लोग हैं आपके, कितने परसेंट की रिप्रेजेंटेशन है, कितने परसेंट हिस्सेदारी है। साथियों, हम इस देश के मूल निवासी लोग हैं, हमें अपनी हिस्सेदारी चाहिए। और ये कहते हैं कि इस देश के अंदर SC / ST का आरक्षण की वजह से देश के अंदर विकास नहीं पाया। साथियों, कब से SC / ST का आरक्षण? ये कहते हैं कि हम लोग इतने वो रहे हैं, कब से इस देश के अंदर SC / ST का? पचास साल हुए हैं। पचास साल पहले इस देश के अंदर गुलाम किसने बनाया इस देश को? सोचना पड़ेगा आपको। गुलामी अंग्रेजों की किसने की इस देश के अंदर? मुगलों की गुलामी किसने की इस देश के अंदर? मुगलों की गुलामी किसने की इस देश के अंदर? ये भी हमें सोचना पड़ेगा, ये भी हमें सोचना पड़ेगा साथियों, क्योंकि ये लोग नहीं चाहते इस देश के मूल निवासी लोगों को सम्मान मिले। साथियों, इस देश के अंदर हमें इनकी चालों को समझना होगा और समझने के साथ साथ में एक नया रास्ता तय करना होगा। अगर हम नहीं कर पाए, अगर हम आज नहीं बोल पाए, अगर हमने आज इस सरकार का विरोध नहीं किया, तो साथियों आने वाले समय में, क्योंकि इनकी मंशा का पता लगा जा सकता है। इनकी मंशा का देखिए कि पूरा विश्व आज कोरोना की वजह से डगमगाया हुआ है, पूरे विश्व की अर्थव्यवस्थाएं, पूरा विश्व आज त्राही त्राहिमाम कर रहा है। लेकिन साथियों, इन लोगों ने सरकारें तोड़ी, इन लोगों ने SC / ST OBC के खिलाफ डिसीजन लिए, जहां पर लॉकडाउन लागू है, लेकिन साथियों इनका काम लगातार चल रहा है, क्योंकि इनको पता है, ये समझ पा रहे हैं कि इस देश का बहुजन समाज जो है कानून की पालना करता है, इस देश का बहुजन समाज कानूनों में मान्यता रखता है, ये लोग आंदोलन नहीं कर पाएंगे और हम लोग नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन जैसे यहाँ, इस देश में लॉकडाउन हटेगा, हम अपनी बात रखने के लिए संवैधानिक रूप से आपको, आपके पास पहुंचेंगे और उस देश के अंदर एक मुहिम चलाएंगे कि अनुसूचित जाति जनजाति कर्मचारियों के साथ में इस तरह का अगर अत्याचार हुआ तो हम ईंट से ईंट बजा देंगे। साथियों, अब हम लोग सहन करने वाले नहीं हैं, बहुत हो गया तुम्हारा, हम लोग आंदोलन करेंगे और सम्यक समाज संघ इसके लिए बिल्कुल तैयार है। इसलिए मैं सरकार से कहना चाहता हूं कि आपको समीक्षा करने के पहले कि माननीय सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह से आदेश दिया है, उस आदेश को लागू करने से पहले आपको सोचना पड़ेगा कि इस देश का बहुजन समाज शांति प्रिय है, इस देश का बहुजन समाज संविधान को मानता है, इस देश का संविधान हमारा सर्वोपरि है, इस देश का बहुजन समाज संविधान के हिसाब से काम करना चाहते हैं और संविधान में जो हमें हक और राइट दिए हैं, क्योंकि ये जो हक और अधिकार आपने दिए हैं, आपने नहीं दिए, ये बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की वजह से हमें मिले हैं। ये बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर लंदन में जो गोलमेज सम्मेलन हुई उससे लेके आए हैं। भारत के संविधान में इनको जोड़ा गया है। ये हमारे प्राकृतिक न्याय के सिद्धांत के अनुसार हैं। आपकी कोई भीख नहीं है, आपकी दिए हुए कोई उपहार नहीं है। हमें हमारे हक और अधिकार चाहिए और जो भी हमारे हक और अधिकार को छीनने की बात करेगा हम उसको छोड़ेंगे नहीं। इस देश के सभी साथियों से मैं कहना चाहता हूं, बहुजन समाज के SC / ST OBC के साथियों से कहना चाहता हूं कि आज इकट्ठा होने की आवश्यकता है। मान्यवर साहब कांशीराम जी और बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर कारवां को बढ़ाने की आवश्यकता है। मेरे साथ में बहुत सारे साथी जुड़े हैं। साथियों, अगर कोई क्वेश्चन करना चाहता है, क्योंकि साथियों लॉर्ड मैकाले ने जिस तरह से हमें अधिकार दिए, जिस तरह से इस देश के अंदर उस व्यवस्था को ध्वस्त कर दिया, बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने जिस तरह से इस व्यवस्था को ध्वस्त कर दिया, आज हमें बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर उस मूवमेंट को आगे बढ़ाना है। बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर अकेले थे, आज तो बहुत सारे लोग पढ़े लिखे लोग हैं। और साथियों, जिस तरह से कहा जाता है कि ये शरीर नश्वर है, अगर समाज के लिए काम आता है तो मैं अपने शरीर को देने के लिए तैयार हूं, लेकिन समाज के मान सम्मान के ऊपर कभी आंच देने आने नहीं देंगे। आप सभी साथी मेरे साथ में जुड़े। इस देश में एक बड़ा आंदोलन हम लोग करने जा रहे हैं। अगर ये लोग, अगर ये सरकार अनुसूचित जाति जनजाति कर्मचारियों के खिलाफ इस तरह का कोई आंदोलन पास करेगी, इसका रेजोल्यूशन पास करेगी या इस तरह कोई एक्ट लाती है तो उसका विरोध करेंगे और पूरे देश में आंदोलन करेंगे। आप सभी साथी मेरे साथ में आए, आपको जय भीम, जय भारत, जय मान्यवर कांशीराम। बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं, कोई क्वेश्चन करना चाहता है तो मैं जवाब देने के लिए तैयार हूं। हमारे साथ में दीपक रसगोन जी हैं, आप सभी को जय भीम। लाखन सिंह बोध जी हमारे साथ में हैं, विनोद नाहर जी हमारे साथ में हैं। साथियों आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, जय भीम। प्रेम कुमार जी हमारे साथ में हैं, रवि जी हमारे साथ में हैं, बलजीत जी हमारे साथ में हैं, अजमत जी हमारे साथ में हैं, डॉक्टर उषा चंद जी हमारे साथ में हैं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, जय भीम। आप सभी से एक निवेदन करना चाहता हूं कि आप सभी मेरे नंबर यहाँ पे हैं, आप सभी मुझे व्हाट्सअप करें अपने पर्सनल नंबर से और सम्यक समाज संघ के साथ जुड़कर इस मुहिम को, बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर के इस कार्रवाई को आगे बढ़ाने के लिए आप लगातार प्रयास कर रहे हैं। हम लोग, आप हमारे साथ जुड़ें, क्योंकि शिक्षा के माध्यम से इस समाज को शिक्षा की आवश्यकता है और हम शिक्षा देने के लिए तैयार हैं। आप सभी ने अपना कीमती समय दिया, इस समय के लिए मैं फिर से आपको बहुत बहुत साधुवाद देना चाहता हूं। जय भीम, जय भारत, जय मान्यवर साहब कांशीराम।
अगर आपको ये खबर अच्छी लगी तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।